Hey guys, welcome to YouTube channel JOBBeast। तो गाइस आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे railway group d exam 2021 का जो एग्ज़ाम डेट है वो कब है, साथ ही साथ हम लोग जानेंगे इसका एडमिट कार्ड कब आने वाला है, इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, एग्जाम पैटर्न कैसा है, टोटल वैकेंसीज कितने हैं, ये सारे हम लोग इस वीडियो में आज जानेंगे। ओके, तो वीडियो के एंड तक देखिएगा ताकि आपको कोई कन्फ्यूजन ना रहे ग्रुप डी से रिलेटेड। ओके, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, और अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया तो मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप लोग SUBSCRIBE भी जरूर कर दीजिएगा। ओके, तो इसका जो ऑफिशियल अपडेट है वो पहले ही आ चुका है, that is दिसंबर में इसका ऑफिशियल अपडेट आ चुका था। एग्जैक्ट डेट तो नहीं बताया गया बट मंथ बता दिया गया था कि इस मंथ के बीच में एग्ज़ाम होगा। ओके, तो जैसे कि आप लोगों को पता है कि RRB NTPC का एग्ज़ाम ख़त्म होने वाला है, लास्ट फेज है और ये तीन या पाँच मार्च को कंप्लीट हो जाएगा। जैसे ही RRB NTPC का एग्ज़ाम कंप्लीट होगा आपका RRB group D का एग्ज़ाम का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। काफ़ी जल्दी आने वाला है RRB group D का एग्ज़ाम। ओके, तो एग्ज़ाम कब है, एग्ज़ाम डेट कब है, तो ये हम लोग आगे जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो, पहले हम लोग बात करते हैं रिक्रूटमेंट। RRB group D का जो रिक्रूटमेंट आया था वो कब आया था, वो आया था स्टार्टिंग डेट था इसका अप्लाई ऑनलाइन करने का वो था ट्वेल्व मार्च टू थाउजेंड नाइनटीन, और लास्ट डेट था इसका अप्लाई ऑनलाइन करने का वो था ट्वेल्व अप्रैल टू थाउजेंड नाइनटीन। तो आप लोगों ने ये फॉर्म भरी दिया तभी आप लोग ये वीडियो देख रहे हैं। ओके, ना इसका बात करते हैं वैकेंसीज़ के बारे में। तो इसका जो टोटल वैकेंसीज था वो था one lakh three thousand seven hundred sixty nine. Okay, one lakh three thousand seven hundred sixty nine इसका टोटल वैकेंसीज था, और इसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म भरा गया वो भरा गया वन करोड़ एंड फिफ्टीन लाख। ठीक है, one point fifteen crore total form भरा गया। कितने वैकेंसीज के लिए? One lakh three thousand seven hundred sixty nine vacancies के लिए। ओके, ना इसका जानते हैं एग्ज़ाम प्रोसेस, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है इसका। सिलेक्शन प्रोसेस काफ़ी सिंपल है, आपको एक ही सीबीटी देना पड़ेगा, that is computer based test आपको एक ही देना पड़ेगा। उसमें आप लोग क्वालिफाई होते हैं तो फिर आपको बुलाया जाएगा फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट के लिए। इसमें रनिंग, जंपिंग ये सब कुछ कुछ है। ओके, तो फिजिकल इफिशिएंसी टेस्ट क्लियर करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और लास्ट में आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा। तो ये चार प्रोसेस है, चार स्टेप है आपको RRB group D में जॉब लेने के लिए। तो ये एनटीपीसी से काफ़ी अच्छा है because NTPC में आपको दो टेस्ट देना पड़ेगा, दो सीबीटी देना पड़ेगा पड़ेगा और आपको ग्रुप डी में सिर्फ एक सीबीटी देना पड़ेगा। ओके, तो ये था आपका selection process RRB group D का। ना बात करते हैं इसका एग्ज़ाम पैटर्न। एग्ज़ाम पैटर्न क्या है, इसमें जो टोटल ड्यूरेशन है एग्ज़ाम का वो है नाइन्टी मिनट्स। एनटीपीसी में भी नाइन्टी मिनट्स था, इसमें भी कितना है नाइन्टी मिनट्स। टोटल क्वेश्चन भी इसमें है हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन है टोटल। बट इसका जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है फॉर the subject वो अलग अलग है। लाइक रीजनिंग का आपका थर्टी मार्क का थर्टीस मार्क्स का आएगा, मैथमेटिक्स का आपका ट्वेंटी फाइव मार्क्स का आएगा, General Science का आएगा ट्वेंटी फाइव मार्क्स का, और general awareness and current affairs आएगा आपका ट्वेंटी मार्क्स का। ओके, तो ये इसका मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन है for the different subjects like mathematics, general science, reasoning और जनरल अवेयरनेस। तो पिछले ईयर RRB Group D में जनरल अवेयरनेस से काफ़ी क्वेश्चन पूछे जा रहे थे, लाइक केमिस्ट्री और बायोलॉजी से बहुत पूछे जा रहे थे। केमिस्ट्री में आपका मॉडर्न पीरियडिक टेबल से क्वेश्चन पूछा जा रहा था, काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा था मॉडर्न पीरियडिक टेबल का। तो आप लोग इसी तरह आप लोग इसका स्टार्ट कर लीजिएगा प्रिपरेशन। वैसे टाइम तो बचा नहीं आपका, आप सिर्फ टाइम बचा है मॉक टेस्ट देने का, तो आप लोग इसी तरह से मॉक टेस्ट और लास्ट टाइम प्रिपरेशन करिएगा। ओके, नाउ बात करते हैं इसका जो डेट है वो कब है। तो इसका जो एग्जामिनेशन डेट है वो है अप्रैल से लेकर जून तक का। ऑफिशियल अपडेट आ गया था दिसंबर में ही कि RRB Group D का एग्ज़ाम अप्रैल से लेकर दिसंबर अप्रैल से लेकर जून तक में हो जाएगा। ओके, तो इसका जो एडमिट कार्ड आएगा वो आएगा अप्रैल का फर्स्ट वीक में आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा और अप्रैल का जो लास्ट वीक है उससे एग्ज़ाम स्टार्ट हो जाएगा। और ये कब तक चलेगा, ये चलेगा आपका जून तक। ओके, तो अप्रैल से जून के बीच में आपका RRB Group D का एग्ज़ाम भी ख़त्म हो जाएगा। ओके, तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन था जो आपको देना था। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई क्वेरीज है, क्या कुछ क्वेश्चन है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और SUBSCRIBE कर दीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल JobBeast को। Thank you.